दोस्तों ये जो पीसीआर का रेशियो आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, ये पीसीआर का रेशियो पहले ही हमको बता देता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर मार्केट नीचे जाएगा। यानी अगर आप option trading करते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आप पहले ही पता कर सकते हो कि आपको कॉल लेना चाहिए या फिर पुट लेना चाहिए। तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल pickstox trading के अंदर। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि आप PCR ratio किस तरीके से निकाल सकते हो, क्या होता है PCR ratio और आप PCR ratio का यूज जब लाइव मार्केट में होते हो तब इसका किस तरीके से यूज कर सकते हो, सारा कुछ आपको इस वीडियो के अंदर में सिखाने वाला हूं। तो अगर आपने बहुत सारी वीडियोस देख लिए हैं पीसीआर के ऊपर में, लेकिन अभी तक नहीं समझ में आया है, तो इस वीडियो को देखने के बाद में आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को जरूर subscribe कर लो, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको stock market का नॉलेज मिलता रहता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि ये हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है, आप अभी तक नहीं ज्वाइन हो तो हो सकते हो, जिसके अंदर में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में डेली का अपडेट मिलता रहता है। आज सुबह के यहाँ पे बात करूँ तो ये मैंने गुड मॉर्निंग का मैसेज भेजने के बाद में बयालीस सात सौ का सी को बोला था, ये मैंने दो सौ नब्बे रुपये में बोला था, ठीक है। ये इसके अंदर में आप मूवमेंट चेक कर सकते हो, इसमें हमने सौ पॉइंट से भी ज़्यादा कवर किए थे और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मैंने यहाँ पे अपडेट किया था। और साथ में जो भी लाइव मार्केट का एनालिसिस होता है वो मैं ट्रेडर्स के साथ में शेयर कर देता हूँ, जिससे ट्रेडर्स हमारे एंट्री लेते हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट भी बनाते हैं। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। अगर आप भी इसमें ज्वाइन होना चाहते हो तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख रहा होगा, उसी लिंक से आप इसमें ज्वाइन हो सकते हो, ठीक। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। हम लोग बिना किसी देरी के समझते हैं कि PCR ratio क्या होता है, किस तरीके से हम लोग PCR ratio को निकाल सकते हैं। सबसे पहले जिन लोगों को नहीं पता है कि PCR ratio का मतलब क्या होता है, तो उन लोगों को बता दूं कि पीसीआर का मतलब होता है पुट कॉल का रेशियो, ठीक है। पीसीआर का मतलब होता है पुट और कॉल का रेशियो, यानी इन दोनों को डिवाइड करके जो भी हमारा रेशियो आएगा वो एक रेंज के अंदर में आएगा। और ये जो रेंज आपको स्क्रीन के ऊपर में दिखाई दे रही है, इस रेंज के अकॉर्डिंग ही मार्केट जो है मूवमेंट हमको दिखाएगा। तो अब इसका फ़ायदा ये होता है कि जब हम ऑप्शन चेन के अंदर में ये जो पीसीआर का रेशियो हमारा होता है, इसको जब हम निकाल लेते हैं तो मार्केट का जो ट्रेंड होता है उसका हम आसानी से पता लगा सकते हैं। कैसे, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा या फिर मार्केट साइडवेज रहेगा। तो ये जो पीसीआर की रेंज होती है वही हमको बताती है कि ये जो पीसीआर की रेंज होती है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। अगर ये ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से एक के आसपास तक होती है, ठीक है, यानी कि एक से थोड़ा सा कम मान सकते हैं, एक से ज़ीरो पॉइंट नाइन तक मान सकते हैं, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन फाइव से ज़ीरो पॉइंट नाइन तक होती है, तब हम क्या कर सकते हैं, एक कंसिडर कर सकते हैं कि मार्केट का जो मूवमेंट है वो कहीं ना कहीं बुलिश मूवमेंट बना हुआ है। अगर मार्केट के अंदर में ये जो PCR ratio होता है इसी का रेंज जो आ जाता है ये हमारा आ जाता है वन आ जाता है या फिर वन पॉइंट टू के आसपास आ जाता है, तब हम इसको कंसीडर करते हैं साइडवेज मार्केट। यानी जब अगर आप नए ट्रेडर हो तो वहाँ पे आपको जनरली एंट्री नहीं करना चाहिए।
और ऐसा भी हो सकता है कि अगर ये आ जाए 1.5 या फिर 1.8, हो सकता है कि उससे थोड़ा ज़्यादा आ जाए, लेकिन होता नहीं है। जनरली 1.5 1.8 के बीच में आता है, तो वहाँ पे जो हमारा जो व्यू है मार्केट के प्रति वो हमारा बन जाता है कौन सा, बियरिश। अब सवाल आता है कि ये जो PCR ratio होता है इसको हम निकालेंगे कहते कैसे, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए आपको क्या करना होता है, ये जो हमारी ऑप्शन चेन होती है, एक तो एक ऑप्शन चेन आप क्या कर सकते हो यहाँ पे भी देख सकते हो, ठीक है। जिस भी ब्रोकर में आप ट्रेडिंग करते हो वहाँ पे भी आपको ऑप्शन चेन देखने की सुविधा मिल जाती है। इसके अलावा आपको क्या करना है, सिंपली ये जो गूगल है इसके ऊपर में मैंने क्या कर लिया है, ऑप्शन चेन को ऑलरेडी यहाँ पे लगा के रखा है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आना है और गूगल के ऊपर में आपको क्या कर देना है, यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि किस तरीके से ऑप्शन चेन अगर आप टाइप करोगे तो वहाँ पे पहली वेबसाइट आएगी जो कोई ऑफिशियल nse की वेबसाइट होगी, उसके ऊपर में आप रीडायरेक्ट हो जाओगे। जिन लोगों को ऑप्शन चेन देखना आता है उन लोगों के लिए अच्छी बात है, जिन लोगों को नहीं आता है वो लोग क्या कर सकते हैं, दूसरा वाला जो ऑप्शन चेन के ऊपर में मैंने वीडियो बनाया है वो वीडियो भी देख सकते हैं। अब हम समझते हैं कि इस PCR ratio को हम कैसे निकालेंगे। मान लेते हैं कि ये जो PCR ratio है, अगर आपको पता करना है कि मार्केट का ट्रेंड कौन सा है, तब आप क्या करोगे, हम क्या करेंगे, PCR का मतलब क्या बोल रहा था मैंने, पुट और कॉल का हम लोग डिवाइड करेंगे, यानी टोटल आपको ये जो पुट आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। देखो ऑप्शन चेन में क्या दिखाई देता है, पहले मैं आपको थोड़ा सा ऑप्शन चेन बता देता हूँ जिन लोगों को नहीं पता है। लेफ्ट तरफ में देखोगे तो ये आपको कॉल के डेटा सारे बता रहे हैं, ठीक है, ये, ये सारे के सारे कॉल के डेटा है। दूसरी तरफ में आपको यहाँ पे सारे के सारे में पुट के डेटा बता रहे हैं, ठीक है। ये साइड में आपको जो भी यहाँ पे कॉलम में दिखाई दे रहे हैं ये हमारे होते हैं OI, ठीक है, जिनको हम लोग ओपन इंटरेस्ट बोलते हैं। अब क्या करेंगे हम लोग, ये जो OI होते हैं, ठीक है, ये जो पुट के OI होंगे इनको हम लोग ये जो कॉल के OI है, ठीक है, लगभग लगभग यहाँ पे 22 लाख है कॉल के और यहाँ पे पुट के कितने हैं 18 लाख, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इन जनरल मैं आपको बता रहा हूँ कि जब भी आप ट्रेडिंग करते हो उससे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप, आपको लगता है कि यहाँ पे कोई ब्रेकआउट हो रहा है या फिर कोई ट्रेंड लाइन ब्रेक हो रही है या फिर कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस जहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल है वहाँ से आपको मार्केट ऊपर जाने की या फिर नीचे जाने की संभावना है, तो आप, आपको क्या करना है, ये जो पुट होता है इसको कॉल से डिवाइड करो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, ये आपको यहाँ पे मैं डिवाइड करके बता देता हूँ, यहाँ पे लगभग जो है अठारह लाख तिहत्तर हज़ार के आसपास में है, ठीक है। तो मैं एक बार राउंड फिगर के लिए मैं क्या कर देता हूँ, मैं इसको अठारह हज़ार, ठीक है, सॉरी अठारह लाख यहाँ पे, और ये हमारा हो गया सेवन थ्री, जो भी डेटा आएगा आपके सामने आएगा, ठीक है, जीरो टू नाइन। अब इसको क्या करते हैं, इसको हम लोग क्या करते हैं बाईस लाख, ठीक है, ये हमारा हो गया, इसको कर देते हैं टू टू, और ये हमारा हो गया फोर टू, और ये हो गया हमारा फोर नाइन फोर, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जो है जीरो पॉइंट एट आया, ठीक है, यानी कि जो ये सेंटीमेंट कहीं ना कहीं जो मार्केट का बना हुआ है ये हमारा बुलिश बना हुआ है। तो ऐसे करके आप जो है मार्केट के अंदर में पता कर सकते हो। अभी जीरो पॉइंट एट आया, हो सकता है कि एक भी आ सकता था, एक आता वन पॉइंट फाइव आ सकता था, वन पॉइंट एट भी आ सकता था। तो वो हमारी जो रेंज होती है वो आपको मैंने बता दी है, कितनी रेंज होती है, जीरो पॉइंट, ठीक है, अगर ये 0.75 से 0.94 तक आती है, ठीक है, 94 आ सकती है, कई बार 9 होती है, ठीक है, तो इस रेंज के अंदर अंदर यानी कि एक से कम होगा तभी हम लोग क्या मानेंगे उसको, हम लोग उसका बुलिश सेंटीमेंट कहीं। तो इस तरीके से आप सिंपली बहुत ही आसान तरीके से इसको निकाल सकते हो कि आप PCR ratio को निकाल के अपना जो भी ट्रेड होता है उसको आप लोग प्लान कर सकते हो। किस तरीके से, अगर आपको लगता है कि कोई ट्रेंड लाइन या फिर कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है तो फिर आप लोग क्या कर सकते हो, पहले कंफर्म कर सकते हो कि यहाँ पे ब्रेक डाउन या फिर ब्रेकआउट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। उसके बाद में आप लोग क्या करोगे, इससे आप लोग आप पता कर सकते हो कि पुट और कॉल को हम लोग डिवाइड करेंगे और जो भी रेशियो जो भी मैंने बताया है उस रेंज के अकॉर्डिंग अगर आ रहा है और आपको भी लग रहा है कि हाँ मार्केट का जो सेंटीमेंट है इस तरीके का बन रहा है, तो फिर आप उसमें ट्रेड प्लान कर सकते हो। ये तरीका होता है बहुत ही आसान भाषा के अंदर में मैंने समझाया। I hope कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ रही होगी और इसके अंदर में मैंने कुछ भी नहीं बताया, बहुत ही आसान तरीके से बता दिया है कि आपको क्या करना है। ये जो कॉल और पुट के ओई होते हैं इनको ही आपको क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है, और ये मैंने डिवाइड करके दिखा भी दिया है। बस आप जब भी ट्रेड लो तो वहाँ पे क्या करना है, आपको इस चीज़ को कंफर्म कर लेना है और कंफर्म करने के लिए आपको क्या करना है, इन दोनों को डिवाइड करना होता है। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि यहाँ पे एक जो चीज़ होती है वो हमारी होती है इंडिया विक्स। आपने ये चीज़ बहुत बार सुनी होगी कि इंडिया विक्स के साथ में इंडिया विक्स इतना चल रहा है, इंडिया विक्स इतना चल रहा है, ठीक है। तो ये हमारा एक रेंज होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, PCR ratio को ही डिवाइड करते हैं। पीसीआर के साथ में हम लोग क्या करते हैं, ये जो इंडिया विक्स होता है इसको भी इंक्लूड कर देते हैं। लेकिन मैं अभी यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप नए हो और फिर जो है आप PCR ratio सीखना चाहते हो और PCR ratio से ही ट्रेड करना चाहते हो तो जितनी ज़्यादा चीज़ों को सीखोगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए कन्फ्यूजन पैदा होगा। तो मैं सिर्फ यही बोलना चाहूँगा कि आप PCR ratio आपके लिए सफिशियंट है, उसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ सीखने की जरूरत नहीं है। मैं इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हो। अगर आपको ये भी चीज़ नहीं समझ में आई है तो वो भी मेरे को कमेंट में लिख के बता सकते हो, मैं फिर से ट्राई करूँगा आपको समझाने की, ठीक है। और मैंने बहुत ही आसान भाषा के अंदर में समझाने की कोशिश करी है कि PCR ratio किस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं और लाइव मार्केट में किस तरीके से यूज कर सकते हैं। एक और छोटी सी चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ट्रेड लेते हो तो वहाँ पे आपको क्या देखना रहता है। ये जो हमारा पुट होता है ये आप देख सकते हो, ये हमारा पुट का ओई है। इसमें क्या होगा कि जब मार्केट को ऊपर जाना होता ना तो ये आपको नीचे दिखाएगा कि यहाँ पे ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। यानी मार्केट जब ऊपर जाएगा तो ये जो पुट का ओई होगा इसमें यहाँ पे इंक्रीज होगा, जबकि ये जो कॉल होगा इसमें क्या होगा, यहाँ पे कम होने लग जाएगा। और जब मार्केट को नीचे जाना होगा तब आप अगली बार देखना कि यहाँ पे ये जो पुट, ये जो कॉल होता है इसमें आपको मार्केट जो है यहाँ पे जो है डेटा यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा दिखाई देगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको धीरे धीरे कम होता हुआ आपको नजर आएगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अगर ऊपर जाता है तो फिर जो है लॉन्ग अनवाइंडिंग, जो लॉन्ग, जो लॉन्ग वाइंडिंग होती है, ठीक है। और अगर वो फिर से खुलता है तो जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, लॉन्ग अनवाइंडिंग बोलते हैं, ठीक है। इस तरीके से होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है, शॉर्ट कवरिंग भी होती है। ये सारा कुछ हम जो है इन डिटेल आगे बात करेंगे। लेकिन आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ पीसीआर के ऊपर ही था। मैंने बहुत कुछ आसान भाषा के अंदर में आपको समझाने की कोशिश करी है। आई होप कि आपको समझ में आया है। अगर आपको समझ में आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, नहीं भी समझ में आया तो भी बता सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम लोग ट्राई करेंगे फिर से। और हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है, एक बार जरूर चेक कर सकते हो, जिसके अंदर में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में डेली का अपडेट मिलता रहता है। और साथ में हमारा इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आने वाले हैं। तो चलिए नए किसी वीडियो में मिलते हैं और हम लोग सीखते हैं कोई नया टॉपिक। तो कैसा लगे वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना।